अब हम बनाने वाले आगरा का फेट पेटा असलाम अलेकर राखमों पतातो गायल विल्कम टू जहराइस कीचेना जहरा कीचेन में बनने वाले आगरा का पेटा जो हर जेने को पसे लेता है जल्ली जटपट से पलता है जटपट तो नहीं बनता इसको ऑल्मोस्ट 24 आवर्स ल लिए हमने यहां पर यह पेठा लिया है और इसे हम इंग्लिश में कहते हैं आश काट तो अब यह पूरा राइपन है यह राइपन जैसे किस तरीखे से मालूम होगा यह जो ऊपर इसका यह जो वाइट कलर दिख रहा है ना अगर यह ऐसा है तो आप समझ जाएगे कि यह प और उसके बाद में अगला प्रोसेस बता है तो यहां पर अलाइना हमें मदद कर रहे हैं धोने के लिए अच्छे से जो इसे तो गाइग इस पर कुछ दस्ट लगते है ना जिए हम इसको दोना पड़ेगा अच्छे से दोलो इसको कुछ किरिकाना ने चाहिए ने तो आपक अच्छे से दोली जी है आपको पेटा हमेशे अच्छा बनेगा हमारे और हमा को ट्राइब करके कैसा बोले कैसा लगा आपको यह फेटा पेटा सौरी अभी हम इसकी कटिंग करते हैं अब कुछ साइटों में पूश पाइप कर लेगे ड्राइब रहना चाहिए आप टिशू बेपस से कुछ लोग से कर सकते हमां काटे के पेटा अब कर अब कर अब कर अब कर अब बहुत ही अच्छा पेटा है लेकिए अंदर से इस तरह से लगेगा जब वो राइप रहेगा किस-किस को पेटा पसंद है वो लाइप कर दीजिए और कमेंट में जरूर लिखेगा आप सब को पेटा पसंद रहे हैं है हमको तो बहुत पसंद है यहां पर हम सिर्फ इसका ये गुदा इस्तमाल नहीं करेंगे और ये इसका छिलका भी इस्तमाल नहीं करेंगे यह जो वाइट है बस हम यही इस्तेमाल करेंगे तो उसके लिए पहले मैंने इस तरीखे से कट कर लिया है देखिए अब मैं इसका ये गूदा क्रेप आफ कर दूंगी सारा कि अप्लक करण आप ये अपको जिसके अंदर करें इसको इकाल देना ओक हुआ और जी साइट का चीनगा कि इकाले पार इस तरी टाएफ देखिए मैंने इसका सारा दूदा निकाल दिया है अब हम निकाले के इसका चीनगा इसका श्किन भी में निकाल दूंग म्याइब काइ डियोली बूद अच्छी बनती है जरूर ट्राइब करिए गया देखिए मैंने इसका शिल्का भी निकाल लिया है आफ्टर शिल्काई काने के पाद देखो कैसा लगए पूरा ऐसी करना है आपको अब इसका निक्स्ट प्रॉसस यह होगा इसको अब हम यह फोक के मदद से अच्छे से इसको पूरा ऐसा पिरस कर देंगे अलाइना हेल्प करना चारिए हमें चलिए करिया केरफुला अच्छे से कीजिएगा मारे पंठा दो और इस तरीहरा से इडर से करो कर viktा हाओ बश्लाइना है तो म मेंद से इस करो है बाद है अब नेक्स्ट इसे भी करिए वेरी गूड गेफुल केफुल अलायना हमेशा मेरा हर काम में मदद करती है व्लॉगिंग का बहुत छोक है हमारे अलायना को तो काई नेक्स्ट मंच से मैं भी एक चैनल खुलूंगी तो आप उसको भी देखना है लाइक शेयर कमेंट जरूर करना है दोस्त वो चैनली में मेरे भाई बेन और पूरे फैमली आई है बढ़ हमारी आवाज आईगी हम लोग दिखेंगे नहीं इस चैनल को भी आप हमारे सपोर्ट कीजिएगा हम बहुत मुंतजर हैं आप सब के सपोर्ट के तो इसी तरीखे से हम यह हमारा सारा लेफ्ट ओवर जो पेठा है हम इसी तरीखे के सारा प्रोसेस इसके साथ भी करेंगे और उसके बाद हम यह जो ना एक बॉल में पानी ले लिया है अब हम इसे पानी में दाल देंगे में जब तक मैं सारा मेरा फिनिश ना कर दू तब तक यह जारी चीजें यह बोल में रहेगा तो चलते हैं तो फिर मिलते हैं यह सारे चीजें इक इपाले पार याँ में यह प्रोसेस करने के बाब ठीक है अब हमारी यह सारी कटिंग हो गई है अब हम इसे यह पानी को ड्रेंड कर देंगे अच्छे से दो कर अच्छे से दो कर अच्छे सफाई का जादा ध्यान रखा है यह जाए तो जंग पिता नुआरे ज़िए आदी सुरचे चाहिए इस पानी को अम में पानी आजरेंगे और उसमें दो टेबल स्पून चुने का पेस्ट याने की लाइम स्टोन करेंगे डाल दिया इस में चुना यहां पर यह चुना है दो टेबल स्पून मैंने इस्तमाल किया है और आपको यह कहीं भी आसानी से आपके नदी की ग्रॉसरी शोन या ग्रॉसरी शौप या पान की दुकान कहीं भी आपको यह मिल जाएगा आप इसमें हम पानी आट करेंगे आप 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 हमारे जो पेट है सारे हो गये है इस देखिए हमने इस तरीखे से इसको यहां पर प्यस करिया है इसका यह वज़े है क्यों कि इसमें हम क्या शीरा जाने के लिए राग करें जो कि जूसी बनता है अब हम इसकी कटिंग करेंगे तो गाइस कटिंग आप सोचोगे कंटिंग मैं करेंगी बट नहीं यह बड़े कटिंग बड़े करेंगे इसे कट करिया तू इंच का यह फरक रहना चाहिए हट चीज में होत्या में बनते का इस ट्राइक करियो प्लीज हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए वीडियोज को और सब्सक्राइब कीजिए सारी मैं दुद्द बार सब्सक्राइब कीजिए बोली सब्सक्राइब लाइक शेर और कमेंट करके बताना कि आपको कैसा लगाएं कि अब तो यह सारे को गय है इसी तरीखेसे हम इसी तरीखेसे यह सारे भी हम ऐसे ही कट करने गे और यह सारे इसे काट को देखिए यहां पर मैंने इसे चुनी के पानी में दाल दिया है और हम इसे 10-12 घंटे और या ओवरनाइट इसे इसी तरीखे से भीगो कर रखेंगे और उसके बाद हम उसका दूसरा प्रोसेस करेंगे हमने इसे 8-10 घंटे भीगने रखा था चुनी के पानी में देखिए यह कितने अच्छे तरीखे से वाइट वाइट हो गये हैं अब मैं इसे सारा ट्रेन करूँगी और अच्छे से वाश करूँगी आप इस तरीखे से स्क्वीज करें आप दोते समय इसे न इस तरीखे से स्क्वीज करें तरा चुने करेंगे चुने का पानी निकल जाएगा एक एक को प्लीज ऐसे स्क्वीज करें ताकि सारा चुने का पानी निकल जाए तर टांस स्क्वीज करें कि में हाफ आफ कॉंटिटी में करके भूंगी इसके यहां पर मैंने इस अच्छे से धोकर ड्रेन करने के लिए रख दिया है अब हम इसका नेक्स प्रोसेस करते हैं जिसके लिए मैंने हाँ पर एक पैम लिया है जिसमें मैं इसे उबालूंगी पांच मिनिट के लिए इसमें मैं पहले ही गरम पानी दाल दोंगी इसे कोपिं प्रोसेस जल्दी हो जाएगा हमारा हमें इसे सिफ पांच मिनिट के लिए पकाना है स्लोली स्लोली देखकर दाल देगा इसी तरीछे से हमें सर्फ सारे हम इसमें दाल देंगे आप देख सकते हैं यहां पर इसे हमने अच्छ से उबालने के लिए रखा है साथ से आठ मिनिट हो गए उबल रहा है तब तक हम इसका शीरे का तैयारी करते हैं यहां पर मैंने इक कड़ाई ले ली इसे गरम करने के लिए रख दिया है अब मैं इसमें एक किलो के आसपास शकर जालूँगी क्यूंकि हमारे पेठे की कॉंटिटी ज्यादा है तो शकर जादी लगेगी और उसमें मैं दो ग्लास पानी आट करूँगी जादा पानी आट कीजिगा बस ग्लासी पानी आट कीजिएगा और मैंने यहाँ पर इलाइची को गराइंड कर रख लिया है 6-7 इलाइची मैं उसमें इलाइची का पॉर्डर इसमें आट कर दूँगी और अब मैं इसे चलाते रहूंगी कि देखें कितना अच्छा उबाला रहा है यहां पर अच्छा जैसे यह शक्कर इसमें घुल जाए और इसका अच्छा सा शीरा बन जाए मैं सारे उबलेवे जो पेठे हैं हमारे मैं इसमें ट्रांसफर कर दोगी आप यहां पर देख सकते हैं हमारी चाशनी तयार हो गई है आप इस कंसिस्टेंसे देखें चितनी पतली है अब इसी में अब हमारे फर्स्ट बैच हम इसमें दाल देंगे और इसे इस चाशनी में तब तक पकाएंगे तब तक यह चाशनी गाड़ी ना हो जाए अब यह चाशनी में अच्छे से पकेगा और तब तक हम हमारा सेकेंड बैच रेडी करते हैं मैंने इसे ड्रेन करकर रख लिया था इसी पानी में मैं इसे वापस गलने के लिए दाल दूगी मैं यहाँ पर दो खिसम के पेठे बना रही हूँ एक जो बेसिक है वाइट कलर का और दूसरा जाफरानी पेठा तो इसलिए मैंने सारे चीज़ों को दो बाचस में किया है हर चीज़ जो हम बनाते हैं उसके पीछे काफी महनत लगती है प्लीज हमारे महनत को अप्रिशेट करिएगा और हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा हम बहुत ज़्यादा महनत करते हैं हमारे चैनल के लिए आप सब तक हमारे घर के अच्छे डिशेश पहुंचाने के लिए तो हमारे महनत को आप अप्रिशेट करिएगा और हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करिएगा हमें सपोर्ट कीजिएगा देखिए यहां पर हमारा फर्स बैच पक कर रेडी हो गया है हमने शीरे को तब तक पकाया था तब तक एस सारे एकदम शीरे की कोटिंग ना हो जाए पेठे पर यह फर्स बैच जो बेसिक पेठा है वो रेडी है अब हम सिकेंड बैच रेडी कर रहे हैं इसी में मैं तीन कप के आस-पास शकर दाल रहे हूं और उसमें मैं आदा कब पानी दालूंगी जादा नहीं क्यूंकि हमारा सेकेंड बैच बिलकुल कम है और अब मैं उसमें जाफरान दालूंगी देखें इसमें तुड़ा सा जाफरान इसमें तुड़ा सा येलो फूट कलर भी आट करूंगी अब इसी चास्टी में हमारा सेकेंड बैच को हम पकाएंगे तब तक ये इस तरीखे से ना हो जाए सारी कोटिंग ना हो जाए पेठे पर हम इसी में फिर सेकेंड बाच हम बनाएंगे मैंने यहां पर एक वायड राक ले लिया है अब मैं यह सारे जो हमारे पेठे हैं इस पे रख दूंगी और इसे पांस से घंटे के लिए खुली हवा में ऐसे ही रखूंगी जब तक ये ड्राइव ना हो जाए जैसे यह ड्राइव हो जाएंगे और आपके मज़िदार पेठे रेडी है आप इसे अच्छे से स्टोर करिएगा और काफी टाइम तक आप इसे स्टोर कर सकते हैं और इसका मज़ा ले सकते हैं और हमारी जाफरानी चाश्णी पक्ते रेडी हो गई है अब मैं सारे पेठे मैं इसे 5-6 घंटी के लिए ऐसे ही रखूँगी उसके बाद एक टाइट कंटेनर में आप जैसे भी चाहे इसे स्टोर कर सकते हैं और अराम से हफ्ता दो होता इसे इसे इस्तमाल कर सकते हैं देखिए यहां पर यह पेठा जाफरानी पेठा भी पनकर रडी हो गया है इसे हम शीरे में ही रखेंगे इतना शीरा रखना चाहिए देखिए जादा उतना जादा नहीं और उतना कम नहीं बस मीडियम शीरा रखना चाहिए इसकी कंसेस्टेंसी कुछ इस तरीखे से रहना च चाहिए देखिए मैं आपको consistency भी बता दूँगी देखिए तो हमारे पेठे पककर रड़ी हो गए हैं मैं एक बार stir मिक्स कर लूँगी अच्छा से और उसके ताद ग्यास अफ कर दूँगी तो चलो यह मैंने ग्यास बंद कर दिया पांच से घंटे होने के बाद इसे मैं स्टोर कर लूँगी तो देखिए हमारे दो टाइप के पेठे रड़ी है हमारे चानल को प्लीज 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 लाइक करिएगा सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा तो चलिए अलाइना भी स्कूल से आ गई है और हमारा ये पेठे बनने का प्रोसेस भी खतम हो गया है तो मिलते हैं अगले वीडियो तक अगले वीडियो में कुछ नए रिसिपीस के साथ और तब तक के लिए अल्लाइ आप सब अपना ख्याल रखिएगा में दौाओ में यादर कीगा आलाह आपिस